Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने environment and sustainable development chapter को आगे बढ़ाएंगे और आज जो इसमें टॉपिक करेंगे उसका नाम है sustainable development. तो sustainable development का मतलब क्या होता है? तो सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले गाइस अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करो और आप अपने डाउट मेरे से youtube पर कमेंट के थ्रू या फिर इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है Tabitamassey, वहां पर मैसेज करके पूछ सकते हो। अब बढ़ते हैं हम अपने चैप्टर की ओर। इसमें गाइस जो टॉपिक है sustainable development कहते किसे है, तो इजी और सिंपल भाषा में अगर बताऊं तो सस्टेन मतलब होता है मेंटेन करके रखना डेवलपमेंट को। तो ऐसी डेवलपमेंट जब हमारी अभी की प्रेजेंट जनरेशन की नीड भी पूरी हो, लेकिन एनवायरनमेंट को इस तरीके से मेंटेन करना कि आने वाली जो जनरेशन है, कमिंग जनरेशन है, उनकी नीड भी पूरी हो सके। यानी कि हमें अपनी ऐसे नीड्स पूरी नहीं करनी कि एनवायरनमेंट को तहस नहस कर दे। हमें अपनी नीड्स को, अपनी डिमांड्स को, यानी कि आज के टाइम में आप देखो जिस तरीके से वुडन हमारे फर्नीचर बनते हैं, ये सारी चीज़ें, तो हमें लग रहा है कि हम अपने एनवायरनमेंट को कहीं ना कहीं ख़त्म कर रहे हैं, लकड़ियाँ काटी जा रहे हैं, घर बनाए जा रहे हैं। तो उससे क्या हो रहा है गाइस, आने वाले जो हमारा, हमारी जो जनरेशन है उसको बहुत सारी चीज़ें जो नहीं मिलने वाली है, फ्रेश एयर ये सब चीज़ें नहीं मिलने वाली है। तो sustainable development का मतलब होता है कि आज की प्रेजेंट की ज़रूरत भी पूरी हो और आने वाली जो हमारी पीढ़ी है उसकी भी ज़रूरत पूरी होनी चाहिए। हमें अपने एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाना है अपनी ज़रूरत को पूरा करने के चक्कर में, तो उसे sustainable development कहते हैं। Is the development which will allow all future generation. जो क्या कहता है sustainable development, वो ये कहता है कि हम अपनी फ्यूचर जनरेशन को क्या अलाउ करें, to have a potential average quality of life. वो average quality of life at least as high कितनी होनी चाहिए वो, which is being enjoyed by the current generation. जो आज हम क्वालिटी ऑफ लाइफ यूज कर रहे हैं, आने वाली जनरेशन को भी इतनी तो कम से कम मिलनी चाहिए, इससे ज़्यादा अच्छी लाइफ मिले तो बहुत अच्छा है, लेकिन इतनी तो मिलनी चाहिए। That is called sustainable development. यानी कि आप डेवलपमेंट भी कर रहे हो लेकिन अपने आसपास की चीज़ों को सस्टेन करके भी चल रहे हो, बचा कर भी चल रहे हो एनवायरनमेंट को, ठीक है। तो ये इसका ओरिजिन कैसे हुआ था गाइस? तो इसका ओरिजिन हुआ था हमारे international union conservation of natural resource में, जिसे शॉर्ट फॉर्म में IUCN कहते हैं, इन 1980 में। तो उन्होंने वर्ल्ड कमीशन स्ट्रैटेजी रिपोर्ट में इसको बताया गया। उनके हिसाब से इसका मतलब होता है कि आज जो हमारे रोटी, कपड़ा, मकान और, अ, फ्रेश एयर, इन सब की जो हमारी ज़रूरत पूरी हो रही है, आने वाले समय में भी ये ज़रूरत पूरी होनी चाहिए। यानी कि आज के टाइम में हमें अपने एनवायरनमेंट को इतना नहीं ख़त्म कर देना है, रिसोर्सेज इतने यूज़ नहीं करने कि आने वाले समय में रिसोर्सेज बचे ना। देखो जैसे कि आज के टाइम में कहा जाता है बिजली कम यूज़ करो, पानी कम यूज़ करो, पानी को वेस्ट मत करो, तो वो इसीलिए कहा जाता है कि ऐसा ना हो कि आने वाली जनरेशन इस चीज़ को देख ही ना पाए।
ठीक है, तो that is called sustainable development, यानी कि हमें चीज़ों को वेस्ट नहीं करना है, आने वाले समय के लिए चीज़ों को बचा के रखना है, that is called sustainable development. तो आई होप आपको इसका मतलब तो समझ आया होगा। अब गाइस इसको कैसे अचीव कर सकते हैं, तो सबसे पहले है restrict use of renewable resource. जो रिसोर्सेज रिन्यू हो जाते हैं एनवायरनमेंट में, बन जाते हैं, लेकिन हमें उन्हें कम यूज करना है। इसका मतलब ये नहीं होता कि उनको इतना एक्सट्रैक्ट कर लो एनवायरनमेंट से, इतना ले लो कि वो बनने में समय लगे। तो वही वो चीज़ कह रहे हैं कि जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, जो आपको लग रहा है हमारा एनवायरनमेंट हमें दोबारा बना बना के, जैसे पेड़ पौधों में से, आ, पेड़ पौधों में से कह रही हूँ सॉरी, जो जैसे हम लोगों को वेजिटेबल्स हैं और मछलियाँ जो लोग नॉन वेज खाते हैं, हमें मिलती रहती है, हर समय मिलता रहता है ये सारी चीज़ें। तो इसका मतलब ये भी नहीं है कि हम इन्हें एक्सेस यूज़ करने लग जाएं, हमें इसको थोड़ा सा कम करना चाहिए, अपने एनवायरनमेंट जो हमें रिन्यूएबल चीज़ें दे रहा है उसके यूज़ को कम करना चाहिए। Second, substitute non renewable resource with the sorry, हमें सब्स्टिट्यूट करना चाहिए नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स को रिन्यूएबल रिसोर्सेज के साथ। इसका मतलब क्या होता है गाइस कि हमा-, हमारे को बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो नॉन रिन्यूएबल हैं, जैसे कि जिनको बनने में बहुत समय लगता है। अगर आप देखोगे कोयला वगैरह, वो अपने समय पर बहुत सालों में, 15 साल 20 साल के बाद वो अपने आप जनरेट होके निकलता है। That is a non renewable resource. हर रोज़ नहीं बन रहा है वो चीज़ें, हर महीने नहीं बन रही है। तो हमें ऐसे रिसोर्सेज को सब्स्टिट्यूट करना चाहिए विद दी रिन्यूएबल रिसोर्सेज के साथ। थर्ड है गाइस, बिकम इनपुट एफिशिएंट, यानी कि हम लोगों को एनवायरनमेंट से सिर्फ चीज़ें लेते नहीं रहना बल्कि उनको देना भी है। तो that is called input efficient. हमें यानी कि इनपुट भी देना चाहिए अपने एनवायरनमेंट को, ठीक है, तो इसमें हमें ध्यान रखना चाहिए। फोर्थ है गाइस, कंट्रोल पॉल्यूशन। तो सबसे पहले अगर हम अपने, अ, चीज़ों को मेंटेन करके, डेवलपमेंट को मेंटेन करके चलना चाहते हैं, तो सबसे पहले हमें पॉल्यूशन पर ध्यान देना चाहिए, पॉल्यूशन को कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि एक पॉल्यूशन ही है जिसकी मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है। देन है कंट्रोल पॉपुलेशन। अब ये सारे के पीछे रीज़न ना सबसे लास्ट में बताया पॉपुलेशन, लेकिन हर एक चीज़ का रीज़न ना पॉपुलेशन है। पॉपुलेशन जिस तेज़ी से बढ़ रही है, हम सारे रिसोर्सेज को यूज़ कर रहे हैं अपने फ़ायदों के लिए, हम पॉल्यूशन क्रिएट कर रहे हैं अपनी गाड़ियाँ चलाने के लिए। तो सबसे पहले तो हमें जो ध्यान देना है वो पॉपुलेशन कंट्रोल करने पर ध्यान देना है। तो इस तरीके से तो हम इन चीज़ों को अचीव कर सकते हैं। अब बात करते हैं गाइस स्ट्रेटेजी। गवर्नमेंट ने कौन-कौन सी स्ट्रेटेजी यूज करी है sustainable development के लिए। तो फर्स्ट है use of non conventional source of energy. देखो कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी वो होती थी जो पहले तरीके से हम लोग, अ, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते थे, एनर्जी प्रोड्यूस करते थे, जैसे कि पानी के थ्रू, है ना, आपने देखा होगा बहुत बड़े-बड़े पानी के प्लांट लगे होते हैं जहाँ से, अ, लाइट सप्लाई होती है, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होती है। तो गवर्नमेंट ने बोला आप नई टेक्निक यूज़ करो, जैसे सोलर सिस्टम है, विंड एनर्जी है, इसमें कोई भी, आपके एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं पहुंचता, बल्कि सूरज की किरणों की वजह से, जबकि भारत एक ऐसा देश है जहाँ पे सूरज की किरणें बहुत अच्छे उसमें आती है, कई देश ऐसे हैं जहाँ पे सूरज की किरणें आती भी नहीं है गाइस, तो हमें इन चीज़ों का यूज़ करना चाहिए, राइट right, तो गवर्नमेंट इस चीज़ को कह रही है कि हमें non conventional source of energy को यूज़ करना चाहिए। हालांकि इसकी अवेयरनेस बहुत कम है, थोड़ा सेटअप में पैसा ज़्यादा लगता है, बट हमें इस पर जोर देना चाहिए। सेकेंड, गवर्नमेंट ने कहा यूज़ ऑफ क्लीनर फ्यूल, यानी कि जैसे कि क्राउडेड सिटीज़ है, दिल्ली है, आपका बॉम्बे है, वहाँ पे हमें सीएनजी वगैरह यूज़ करनी चाहिए पेट्रोल को छोड़ के, क्योंकि आपको पता है पेट्रोल से बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है। सेकेंडली, जैसे गांव वगैरह है, वहाँ पर हम लोग लकड़ियाँ काटते हैं पेड़ों से और उससे हम आग जला के खाना पकाते हैं, तो वहाँ पे वो कहते हैं कि एलपीजी गैस यूज़ करनी चाहिए हमें। Third guys, establishment of mini hydel. Mini hydel क्या होता है? तो आपने पहाड़ों पर छोटी छोटी नहरें, नदियाँ बहती देखी होगी, तो वहाँ पर छोटे छोटे प्लांट्स लगाए जाते हैं जिन्हें मिनी हाइडल प्लांट्स कहते हैं, टू मेक इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है। तो उन्होंने बोला इस पर जोर दिया, बड़े प्लांट्स लगाने के अलावा छोटे प्लांट्स लगाए ताकि उसकी ट्रांसमिशन जो है वो ईजी हो जाए, तो इस पर जोर देने को कहा। Fourth, traditional knowledge and practices. उन्होंने बोला जो पहले के समय की नॉलेज और प्रैक्टिस थी ना, वो एनवायरनमेंट फ्रेंडली थी, यानी कि हम जो आ, अपने लिए जो मेडिसिन था, आयुष सिस्टम आपको पता ही है, है ना, आयुर्वेदिक, यूनानी, तो उस पर फोकस करने को बोला। उन्होंने बोला जो पहले के सिस्टम थे जिससे एनवायरनमेंट को नुकसान नहीं पहुंचता था, हमें उनको यूज़ करना चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट उन्होंने बोला यूज़ ऑफ बायो कंपोस्ट। हम खाद बनाने के लिए गाइस बहुत ज़्यादा केमिकल चीज़ों को यूज़ करने लग गए हैं, तो उन्होंने बोला खाद बनाने के लिए बायो कंपोस्ट यूज़ करो, यानी कि काउ डंग जो होता है हमारा खाद बनाने के लिए यूज़ किया जाता है, ख़राब सब जो सब्जियाँ होती हैं उनको, उनसे भी उनके न्यूट्रिशन से खाद बनाई जाती है, तो वो चीज़ के लिए उन्होंने जोर दिया कि इससे आपका एनवायरनमेंट क्या है वो और नुकसान नहीं पहुंचेगा, क्योंकि आप ज़मीनों को केमिकल्स में कन्वर्ट करते जा रहे हो, तो वो चीज़ नहीं करनी है। सिक्स है guys control of biopest. Biopest यानी कि हम लोग अपने आ, आपको पता ही है, मतलब खेती में, एग्रीकल्चर में केमिकल यूज़ किया जाता है, इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, है ना, मारने के लिए कीटाणुनाशक दवाइयाँ जिसे कहते हैं। तो उन्होंने बोला इसको यूज़ करने के बजाय ना नीम बेस्ड चीज़ों को यूज़ करो आप, या फिर जैसे कि ट्रेडिशनल टेक्निक होती थी बर्ड्स एंड ऑल, वो कीड़ों को अपने आप खा लेती थी, स्नेक्स हो गए, तो उनको यूज़ करना चाहिए हमें। उसके बाद है guys change in pattern of consumption, यानी कि जो हमारा कंजम्पशन का पैटर्न है ना कि बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन एंड कंजम्पशन हम लोगों ने कर रखा है, एक एक्सेस हम लोग अपने एनवायरनमेंट से ले रहे हैं, तो हमें अपने पैटर्न को थोड़ा सा चेंज करने की नीड है। हमें एनवायरनमेंट से एक्सट्रैक्शन लेना थोड़ा कम करना होगा, अपने जो कंज्यूमर हमारी मार्केट बनती जा रही है उसको थोड़ा सा कम करके हमें एनवायरनमेंट फ्रेंडली मार्केट बनाने की नीड है, तो इस पर उन्होंने जोर दिया। तो ये स्ट्रेटेजी अपनाई जानी चाहिए जिसकी वजह से हमारा एनवायरनमेंट बचा भी रहे और आने वाली जनरेशन को भी ऐसा एनवायरनमेंट मिल सके जो कि साफ सुथरा हो। सो आई होप गाइस आपको ये टॉपिक समझ आया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पर या फिर youtube पर पूछ सकते हो। Thank you.